Hello guys, welcome back to M S TradeBrains. आज हम बात करेंगे गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड और Petronet L N G limited. So let's start. यहाँ पर हम गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड की बात करें तो ये एफ एम सी जी को बिलोंग्स करती है। ये एक लार्ज कैप है जिसकी market capitalisation one lakh three thousand two hundred and seventy crore. एक साल का return forty seven percent, one month का return minus two point seven seven percent, fifty two week का low eleven thirty eight, fifty two week का लो सिक्स फोर्टी सिक्स। यहाँ पर हम रिटर्न वर्सेस एफ डी की बात करें तो एफ डी से ज़्यादा रिटर्न दिया है। डिविडेंड इतना अच्छा नहीं है। Entry point is good because stock is not in overbought zone और there is no any red flag. Analyst की राय देखें तो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट एनालिस्ट इसमें बाइंग का रिकमेंडेशन कर रहे हैं। अगर हम इसके ब्रांड्स की बात करें तो Good Knight mosquito repellent, Cinthol range of hygiene products, Aer range of fragrances of house and car, Godrej Expert hair colour products, Godrej Easy liquid detergent, Godrej number one range of bath soap. यहाँ पर अगर हम पीयर रिव्यू करें तो गोदरेज कंज्यूमर लिमिटेड का जो पी रेशियो है वो sixty percent, Dabur India sixty one, Marico limited sixty three, Procter and Gamble hygiene product and health care limited seventy. P B ratio की बात करें तो Godrej ten point nine four, Dabur India thirteen point five eight, Marico twenty two point eighty, Procter and Gamble sixty three point eight seven. यहाँ पर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो total promoter holding sixty three point two two percent, mutual fund two point four, other domestic two point nineteen, F I I twenty six point twenty one, other retailer five point nine seven. अगर हम टोटल प्रमोटर होल्डिंग देखें तो ईयर ऑन ईयर यहाँ पर जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो कंसिस्टेंट है, इसमें कोई उतार चढ़ाव नहीं है। तो मैं यहाँ पर आपको एक दिन के चार्ट पर लेके आया हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा बढ़ा है। यहाँ पर अगर हम एम ए सी डी की बात करें तो जीरो लाइन के नीचे जो हिस्टोग्राम्स बन रहे हैं वो भी अभी छोटे हो रहे हैं और यहाँ पर एक बुलिश क्रॉसओवर जनरेट होने की संभावना है। यहाँ पर अगर आप देखें, जस्ट मिनट में थोड़ा जूम कर देता हूँ, तो लगातार ये हायर हाइस और हायर लो फॉर्म करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ पर हम छब्बीस दस की बात करें तो इसने लो बनाया नौ सौ पैंतीस रुपये। अगर हम सत्ताईस दस की बात करें तो इसने लो बनाया नौ सौ साठ रुपये और अट्ठाईस दस यानी कि अभी इसने लो बनाया नौ सौ सत्तासी रुपये। अगर हम हाइस की बात करें तो यहाँ पर छब्बीस दस को इसने हाई बनाया नौ सौ अड़सठ रुपये।
सत्ताईस दस को इसने हाई बनाया एक हज़ार सोलह रुपये और यहाँ अट्ठाईस दस यानी कि आज अभी इसने हाई बनाया, जस्ट अ मिनट, एक हज़ार बारह रुपये। यहाँ पर हम एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस की बात करें तो पाँच दिनों का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है नौ सौ पंचासी रुपये। नाइन डेज़ का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है नौ सौ नवासी रुपये। ट्वेंटी वन डेज़ का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है एक हज़ार आठ रुपये। पचास दिनों का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है एक हज़ार सत्रह रुपये और हंड्रेड डेज़ का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है नौ सौ उन्नासी रुपये। तो ये छोटी दूरी के जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस है यहाँ पर काफ़ी कंसोलिडेट हो चुका है। तो मेरा ऐसा मानना है कि ये करंट मार्केट प्राइस से बाउंस बैक होगा और अपने प्रीवियस हाई यानी कि इस कैंडल पर ये ग्यारह सौ दो रुपये की तरफ भागता हुआ दिखाई देगा और ये इस लेवल पर सस्टेन करता है तो फर्दर इसके ऊपर भी भाग सकता है। आप यहाँ पर ये जो वाइट कलर की लाइन देख रहे हैं जिसे मैं रेड कलर के लाइन से हाईलाइट कर रहा हूँ वो दो सौ दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है जो निकल के आ रहा है नौ सौ एक रुपये। यहाँ पर ये जो मैंने रेड कलर की हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की है तो मैं इस जोन की बात कर रहा हूँ। इस जोन से यहाँ से इसने एक बढ़िया बाउंस बैक दिया था। अगर आप इसमें स्विंग खेलना चाहते हैं तो मैं जो आपको स्टॉप लॉस सजेस्ट करूँगा वो ये दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग के मूविंग एवरेज के नीचे। अगर आपके पास होल्डिंग पड़ी है तो कंटिन्यू कीजिए और अगर आप फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। और मैं जो स्टॉप लॉस आपको सजेस्ट करूँगा वो होगा एट हंड्रेड सिक्सटी फाइव और अभी ये नौ सौ तीस के लेवल पर सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको एन एस ई की वेबसाइट पर लेके आया हूँ और यहाँ पर तकरीबन अभी बज रहे हैं पौने दो और godrejcp जो है almost two point two seven percent down. यहाँ पर अगर हम सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन की बात करें तो तकरीबन एक बजे तक जो इसमें क्वांटिटी ट्रेड हो चुकी है वो है थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड और जो डिलीवर्ड हो चुकी है one point seven seven lakh, almost forty five percent quantities delivered हो चुकी है। So now moving towards to Petronet L N G limited, let's get start. अगर हम petronetlng लिमिटेड की बात करें तो ये एनर्जी सेक्टर यानी कि oil gas storage and transportation में वर्क करता है। ये एक मिड कैप है जिसकी market capitalisation thirty four thousand eight hundred crore, एक साल का return minus one point thirteen percent, बहुत ही डिसअपॉइंट किया है। एक महीने का return minus two point twenty seven percent, fifty two week का high two hundred and seventy five, fifty two week का लो टू इलेवन और dividend yield four point nine six percent जो कि एक सेविंग बैंक अकाउंट के इंटरेस्ट रेट से कहीं ज़्यादा है। तो मैं यहाँ पर आपको टिकर टेप की वेबसाइट पर लेके आया हूँ। अगर हम इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो current price is less than the intrinsic value. Return versus F D की बात करें तो एफ डी से ज़्यादा रिटर्न, डिविडेंड रेशियो भी इसका काफ़ी अच्छा है। Entry point is good because stock is not in overbought zone.
और there is no red flag. अगर हम एनालिस्ट की राय देखें तो तकरीबन अड़सठ परसेंट एनालिस्ट बाइंग का रिकमेंडेशन कर रहे हैं। अगर हम इसका पीयर रिव्यू करें इंडस्ट्री के साथ तो petronetlng लिमिटेड का जो P ratio eleven point eight four, Aegis Logistic Limited का thirty three point seven four, Great Eastern Shipping Company five point two four, Confidence Petroleum India Limited five one point nine five percent. अगर हम पीवी रेशियो की बात करें, Petronet L N G two point nine five, Aegis Logistic three point six nine, Great Eastern Shipping Company point six two, Confidence Petroleum four point six zero. अगर हम डिविडेंड यील्ड की बात करें तो petronetlng सबसे आगे है four point nine six percent, Aegis Logistics point nine three percent, Great Eastern Shipping Company two point seven five, Confidence Petroleum India zero point eleven. अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रोमोटर्स के पास जो होल्डिंग है वो फिफ्टी परसेंट है, म्यूचुअल फंड के पास four point three nine, other domestic institution point twenty six percent, F I I के पास थर्टी टू परसेंट और रिटेल एंड अदर्स के लिए thirteen point twenty two percent. और प्रोमोटर की जो होल्डिंग है वो है कंसिस्टेंट है। तो मैं यहाँ पर आपको एक दिन के चार्ट पर लेके आया हूँ। अगर हम इस जोन की बात करें तो यह स्टॉक काफ़ी कंसोलिडेट हो चुका है और ये यहाँ पे दो सौ सत्ताईस के लेवल पर लगातार सपोर्ट ले रहा है। यहाँ पर हम एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस की बात करें तो जो पाँच दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है दो सौ इकतीस पॉइंट दस। नाइन डेज़ का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है दो सौ इकतीस पॉइंट बत्तीस। ट्वेंटी वन डेज़ का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है two hundred thirty one point seventy five. Fifty days का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है टू थर्टी पॉइंट सिक्सटी और हंड्रेड डेज़ का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो निकल के आ रहा है टू थर्टी पॉइंट फोर। तो यहाँ पर ये सभी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस काफ़ी कंसोलिडेट हो चुका है और ये अपने हंड्रेड डेज़ का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है उसको क्लेम कर चुका है और उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। मुझे ऐसा लगता है ये यहाँ से एक बढ़िया बाउंस बैक देगा। और हायर साइड के ऊपर हम टारगेट की बात करें तो करंट मार्केट प्राइस से ये अपने प्रीवियस हाई की तरफ भागता हुआ दिखाई देगा जो इसने बनाया था आठ जून दो हज़ार इक्कीस को और हाई है दो सौ बावन रुपये और फर्दर इसके ऊपर भी जा सकता है। सो, अगर आपके पास होल्डिंग पड़ी है तो कंटिन्यू कीजिए और आप इसमें फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं। और स्टॉप लॉस मैं सजेस्ट करूंगा दो सौ दस रुपये। So hope you guys you enjoyed the video. Thank you for watching. और अगर आप किसी भी स्टॉक का एनालिसिस चाहते हैं तो आप हमें कमेंट में बताइए, हम उनके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। Okay, thank you.